नमो नमः। चलिए तो प्रारंभ करते हैं अपना नेक्स्ट चैप्टर जो कि है सुभाषितानि, अर्थात सु मतलब अच्छे, भाषित मतलब वचन, अच्छे वचन। और इसमें आपके दस श्लोक हैं, जिनमें से जो पहला श्लोक है वो कुछ इस प्रकार है। चलिए तो प्रारंभ करें, ठीक है। पहला श्लोक आता है हमारा, आलस्यम ही मनुष्याणाम शरीरस्थो महान रिपुः, न अस्ति उद्यम समो बंधु कृत्वा यम न अवसीदति। क्या कह रहे हैं कि मनुष्यणाम, मनुष्यों का शरीरस्थो शरीर में स्थित महान बड़ा रिपु शत्रु आलस्यम आलस्य है ही निश्चित रूप से, निश्चित रूप से मनुष्य के शरीर में स्थित उसका महान शत्रु आलस्य ही है। ना अस्ति उद्यम समो, ना नहीं अस्ति है उद्यम परिश्रम, समो समान, बंधु मतलब मित्र या फिर बंधु, उसका परिश्रम के समान कोई भी अन्य मित्र या फिर बंधु नहीं है। यम जिसे कृत्वा करके ना अवसीदति, अवसीदति दुख, दुख होता है तो ना नहीं, दुख नहीं होता है, जिसे कर करके, जिसे करके उसे कोई भी दुख नहीं होता है। क्या कह रहे हैं कवि के कहने का तात्पर्य यहाँ पर कि निश्चित रूप से मनुष्य के शरीर में स्थित उसका सबसे बड़ा शत्रु आलस्य ही है, और जो उद्यम है वो उसका सबसे बड़ा मतलब परिश्रम जो है वो उसका सबसे बड़ा बंधु है, जिसे करके उसे कभी भी दुख नहीं होता है। समझ में आ गया? नेक्स्ट श्लोक देखें, नेक्स्ट श्लोक देखते हैं। नेक्स्ट श्लोक क्या है? श्लोक नंबर दो, गुणी गुणम वेत्ति ना वेत्ति निर्गुणो, बलि बलम वेत्ति ना वेत्ति निर्बलः, पिको वसंतस्य गुणम न वयसः, करी च सिंहस्य बलम न मूषकः। क्या कह रहे हैं? कह रहे हैं गुणी, जो गुणी व्यक्ति हैं वो गुणम गुणों को वेत्ति जानते हैं। पहले तो आप देखो वेत्ति से तात्पर्य क्या हुआ हमारा, जानते हैं, क्योंकि वेत्ति अब हम सब में लगाएंगे। अब कैसे लगाएंगे अब देखते हैं। गुणी, जो गुणी व्यक्ति हैं वो गुणम गुणों को जानते हैं, निर्गुण जो निर्गुण व्यक्ति हैं ना वेत्ति नहीं जानते हैं, किनको? गुणों को। गुणी व्यक्ति गुणों को जानते हैं, निर्गुण व्यक्ति गुणों को नहीं जानते हैं। ऐसे ही अगली लाइन है, अब आपको समझ में आ जाएगी। बलि, जो बली व्यक्ति है, जो बलवान व्यक्ति है, बलम वेत्ति बल को जानते हैं, ना वेत्ति निर्बल, जो निर्बल व्यक्ति हैं वो नहीं जानते हैं बल को। आगे पिको वसंतस्य गुणम, वसंतस्य गुणम वसंत ऋतु का जो गुण है उसको पिको, पिको मतलब कोयल, कोयल जानती है, ना वायस है, वायस है अर्थात कोवा, कोवा नहीं जानता है। सिंहस्य बलम, सिंह का जो बल होता है मतलब जो शेर का बल है उसको करी, करी मतलब हाथी, हाथी जानता है, ना मूषक, चूहा नहीं जानता है। ऊपर से देखिए क्या कह रहे हैं कि गुणवान व्यक्ति गुणों को जानते हैं, निर्गुण व्यक्ति गुण को नहीं जानता है। बलवान व्यक्ति बल को जानते हैं, निर्बल व्यक्ति बल को नहीं जानता है। ऐसे ही आगे, वसंत के गुण को कोयल जानती है, कौआ नहीं जानता है, और सिंह के बल को भी हाथी जानता है, चूहा नहीं जानता है। कोई समस्या नहीं? नेक्स्ट देखें, चलो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा श्लोक नंबर तीन, और श्लोक नंबर तीन में क्या कह रहे हैं वो, हम्म अब शुरू करते हैं। क्या है? निमित्तम उद्देश्य ही यह प्रकुप्यति ध्रुवम स तस्य उपागमे प्रसीदति अकारण द्वेषी मनस्तु यस्य वै कथम जनस जनः तम परितोषयिष्यति। क्या कह रहे हैं? ही निश्चित रूप से, यह, यह मतलब जो व्यक्ति निमित्त उद्देश्य, किसी उद्देश्य से, किसी कारणवश, भाई हमारा कोई कारण है, प्रकुप्यति क्रोधित होता है, ठीक है, कोई व्यक्ति किसी कारणवश जब क्रोधित होता है, से वह, तस्य उसके, मतलब जब हमारा किसी कारण से हम वो हुए क्रोधित, तो जब हमें उसका उपागम, उसका उपाय मिल गया है कि भाई इस तरह से हम ये काम नहीं होगा, तो उसके उपागम पर ध्रुवम प्रसीदति, जल्दी ही प्रसन्न हो जाता है। देखो क्या कह रहे हैं कि जो व्यक्ति किसी उद्देश्य से गुस्सा होता है वो उसके उपाय होने पर प्रसन्न हो जाता है। और क्या कह रहे हैं? तू, तू आया यहाँ पे, तू मतलब किंतु, मनः अकारण द्वेषी, मनः मन से ही जो अकारण द्वेषी है, मतलब बिना कारण के ही द्वेष करने वाला है, यस्य वह, कथम किस प्रकार से, जनः लोग, ताम उस व्यक्ति को जो क्रोधित हुआ है, परितोषयिष्यति प्रसन्न कर सकती हैं। क्या कह रहे हैं कि जो व्यक्ति किसी उद्देश्य से, किसी कारण से गुस्सा हुआ है, वो उसका उपाय होने पर खुश हो सकता है, किंतु जो व्यक्ति मन से ही, मतलब मन से ही बिना कारण द्वेष करने वाला होता है, उसको, उस व्यक्ति को मनुष्य किसी भी प्रकार से प्रसन्न नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो प्रसन्न होने वाला नहीं है, उसका तो मन ही है अकारण द्वेष करना। ठीक है, नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है हमारा, अरे हम्म आया हमारा नेक्स्ट, और नेक्स्ट है हमारा उदीरितो अर्थः पशुनापि ग्रहते हयाश्च नागाश्च वहन्ति बोधिता अनुक्तम अपि उहति पंडितो जनाः परेंगित फल परेंगित ज्ञान फला ही बुद्धयः। क्या कह रहे हैं? कह रहे हैं कि पशुनापि, पशुनापि जो पशु है वो भी क्या कह रहे हैं, उदीरतो कहे गए, अर्थ को, अर्थ अर्थ को ग्रहयते ग्रहण कर लेते हैं। भाई जो पशु है उनको अगर हम कोई काम कहें, उनको समझाएं कि बैठ जाओ, तो वो भी हमारे द्वारा कहे गए अर्थ को ग्रहण कर लेते हैं। हयाश्च च और, हया घोड़ा, नागा हाथी, और हाथी और घोड़े भी वहंती ढो लेते हैं, बोधिते बताए हुए, जब हमने उन्हें बताया है, बताए गए भार का वहन कर लेते हैं। हमने उन्हें बताया कि इस भार का वहन करना है तो वो भी ठीक है भाई मुझे उठाना तो है ही, चलो उठा के चलते हैं। तो इसी प्रकार से हाथी और घोड़े भी बताए हुए भार का वहन कर लेते हैं। और क्या कह रहे हैं, अनुक्तम अपि ऊहति, अनुक्त बिना कहे हुए को भी, अपि भी उहुति समझ लेते हैं पंडितो जनः, जो पंडित जन है वो बिना कहे को भी समझ लेते हैं। और क्या कह रहे हैं कि बुद्धयाः, जो विद्वान जन है, बुद्धिमान जन है, वो क्या है, परेंगित, दूसरों के द्वारा इंगित किया हुआ, अर्थात संकेतिक मात्र के, संकेतिक मात्र से भी ज्ञान फला, ज्ञान के फल को ग्रहण कर लेते हैं। अब समझते हैं क्या कह रहे हैं, पूरे को एक साथ समझते हैं। क्या कह रहे हैं कि पशु भी, पशु जो है वो सिर्फ कहे हुए अर्थ को समझ लेते हैं, पशु भी कहे हुए अर्थ को समझ लेते हैं। हाथी और घोड़े बताने जाने पर वहन, भार का वहन कर लेते हैं। और जो पंडित लोग हैं वो बिना कही हुई बात को ही समझ जाते हैं, अनुक्तम बिना कही हुई बात को भी समझ जाते हैं। और जो बुद्धिमान लोग हैं वो सिर्फ संकेत मात्र से ही ज्ञान के फल को ग्रहण कर लेते हैं। अर्थात आपने उन्हें सिर्फ संकेत दिया है ना, तो वो उससे समझ जाएंगे कि आप कहना क्या चाह रहे हैं। बस यही था क्या हमारे श्लोक का अर्थ। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा श्लोक नंबर पांच, और श्लोक नंबर पांच क्या कह रहा है, हम्म आप देखते हैं क्या है। क्रोधो हि शत्रुः प्रथमो नराणां देहे स्थितो देह विनाशाय यथा स्थित है काष्ठगतो हि वहनी स एव वहनी दहते शरीरम। क्या कह रहे हैं अब देखते हैं। ही निश्चित रूप से क्या है, नराणाम मनुष्यों का, प्रथमो प्रथम, शत्रु शत्रु जो है वो देह स्थित, उन्हीं की देह में स्थित, उनके शरीर में ही स्थित, देह विनाशाय देह का विनाश करने वाला क्रोध क्रोध है। ठीक है, मनुष्य के शरीर में स्थित उसका पहला शत्रु, उसकी देह का विनाश करने वाला, उसके शरीर का विनाश करने वाला क्रोध ही है। यथा जिस प्रकार से काष्ठ गतौ, काष्ठ लकड़ी, गतौ अंदर, लकड़ी के अंदर स्थित, स्थित वहनी अग्नि दहते उसे जला देती है। जिस प्रकार से लकड़ी के अंदर स्थित अग्नि उसको जला देती है, स एव ठीक वैसे ही शरीरम, शरीर में स्थित जो अग्नि है वो भी उसको जला देती है। और वो अग्नि कौन सी? क्रोध की अग्नि। तो जो शरीर में स्थित क्रोध की अग्नि है वो भी उसको जला देती है। देखो एक बार फिर से, मनुष्य का प्रथम शत्रु निश्चित रूप से उनके देह में स्थित उनके शरीर का विनाश करने वाला क्रोध ही होता है। जिस प्रकार से लकड़ी में स्थित अग्नि, यहाँ पे जो लकड़ी में स्थित अग्नि है वो ज्वलनशील अग्नि को कह रहे हैं कि लकड़ी में स्थित अग्नि उस उस पेड़ को जला देती है, ठीक वैसे ही हमारा क्रोध जो है वो भी हमारे शरीर को जला देता है। ठीक है, तो नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है हमारा, ये आया हमारा श्लोक संख्या छह और वो क्या कह रहा है, चलो तो देखते हैं। मृगा मृगैः संगम अनुव्रजन्ति गावाश्च गोभिः तुरंगाः तुरंगैः मूर्खाश्च मूर्खैः सुधियः सुधीभिः समानशील व्यसनेषु सख्यम। क्या कह रहे हैं अब देखते हैं। मृगाः जो मृग है वो मृगई, मृगई मतलब मृगों के साथ, हिरन हिरनों के साथ, गावाश्च च मतलब और, और गाय गोभी ही गायों के साथ, तुरंगा तुरंगा मतलब घोड़े, घोड़ों के साथ, और जो घोड़े हैं तुरंगई घोड़ों के साथ, मूर्खा मूर्खश्च च और मूर्खाः मूर्ख व्यक्ति है जो वो मूर्खई मूर्खों के साथ, सुधिये है जो विद्वान लोग हैं वो विद्वानों के साथ अनुव्रजंती संगम करते हैं, उनका अनुसरण करते हैं। समानशील समान जिनका चरित्र है, व्यसनेशु और आदत है, सख्यम उनमें मित्रता होती है। क्या कह रहे हैं देखिए समझते हैं। हिरन हिरनों के साथ, गायें गायों के साथ, घोड़े घोड़ों के साथ, मूर्ख जन जो है वो मूर्खों के साथ और बुद्धिमान जन बुद्धिमानों के साथ क्या करते हैं, अनुसरण करते हैं अर्थात घूमते हैं। क्यों घूमते हैं? अब देखिए एंड की लाइन में निष्कर्ष बता रहे हैं कि जिनका समान चित्र, समान चरित्र और आदतें होती हैं उनमें मित्रता होती है। ठीक है, अब आप अपने फ्रेंड्स को देख सकते हैं कि उनका चरित्र कैसा है। <laughs> नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आता है हमारा श्लोक संख्या सात। क्या कह रहे हैं? सेवितव्यो महावृक्षाः फलच्छाया समन्वितः यदि देवात् फलम नास्ति छाया के निर्वायते। क्या कह रहे हैं? कह रहे हैं कि महावृक्षा, जो महान वृक्ष है, और महान वृक्ष कौन से होते हैं? फल छाया, यहाँ पे आई देखो ये फल छाया, फल और छाया से समन्वित, जिन पेड़ों पर फल भी है और छाया भी है, ऐसे महान वृक्ष जो महावृक्ष हैं, सेवितव्यो रक्षणीय हैं, उनकी रक्षा करनी चाहिए, उनका आश्रय लेना चाहिए। ठीक है, क्योंकि, और वो क्या कह रहे हैं आगे, यदि देवात, भाग्य से यदि फलम नास्ति, फल नहीं है, अगर हम मान लें कि भाग्य से उस पेड़ पर फल नहीं है, छाया केन निर्वायते, छाया कहाँ जा सकती है, छाया तो कहीं नहीं जाएगी, छाया किसी के द्वार भी द्वारा भी हटाई नहीं जा सकती है, भले ही पेड़ पर फल ना हो लेकिन छाया तो उसकी वही रहेगी। तो क्या कह रहे हैं देखो कि फल और छाया से जो मिले हुए वृक्ष हैं, महावृक्ष हैं, उनकी सेव, उनको संरक्षण करना चाहिए, उनका आश्रय लेना चाहिए, क्योंकि यदि देवात, भाग्य से यदि फल नहीं है पेड़ पर तो भी छाया को कौन ले सकता है, तो उसकी छाया कहीं नहीं जाएगी, उसकी छाया वहीं रहेगी। इसलिए हमें जो महावृक्ष है उनको, उनका आश्रय लेना चाहिए, उनका संरक्षण करना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, अमंत्रम अक्षरम नास्ति, नास्ति मूलम अनौषधम, अयोग्य है पुरुष नास्ति, योजकः तत्र दुर्लभः। अब क्या कह रहे हैं, अब कह रहे हैं कि वो अक्षरम, अक्षर, अमंत्र, मंत्र से रहित, नास्ति, ना और अस्ति नहीं है। और क्या कह रहे हैं, अनौषधम, अनौषधम मतलब वनस्पतियों से रहित, मूल मतलब जो जड़ है, औषधि कहते हैं हम दवाई को, तो दवाई से रहित कोई भी जड़ नहीं है। अयोग्य, जिसमें जिसमें एक भी योग्यता ना हो वो अयोग्य। तो क्या कह रहे हैं, अयोग्य पुरुष नहीं है, ना अस्ति नहीं है, तत्र यहाँ योजकः इनको ढूँढने वाला, इनको मिलाने वाला दुर्लभ है। क्या कह रहे हैं कि ऐसा कोई भी अक्षर नहीं है जो मंत्र से रहित हो, कोई भी ऐसी मूल जड़ नहीं है जो औषधि से रहित हो, कोई भी ऐसा पुरुष नहीं है जो अयोग्य हो। भाई कोई ना कोई एक योग्यता तो उसमें होगी ही, तो हम उसे अयोग्य तो कह नहीं सकते हैं। बस अंतर इतना है कि तत्र वहां पर कोई उसे योजक समझने वाले जो हैं, इनको एक जगह ला करके इनका ठीक प्रकार से उपयोग करने वाले दुर्लभ हैं। ठीक है, तो ये हो गया हमारा कौन सा श्लोक संख्या आठ पूरा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आता है हमारा संख्या नंबर नौ, और नौ क्या है, संपत्तौ च विपत्तौ च महताम एक रूपता उदये सविताः रक्तो रक्तश्च अस्तम अस्तमे तथा। क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं संपत्तौ संपत्ति में और विपत्तौ विपत्ति में, मतलब संपत्ति आने पर और विपत्ति आने पर। संपत्ति मतलब हमारा ऐश्वर्य बढ़ रहा है, हमारे पास धन धन आ रहा है तो संपत्ति आ रही है, संपत्ति आने पर और विपत्ति, विपत्ति मतलब आपदाएं, आपदा आने पर। महताम एक रूपता, महताम मतलब जो ज्ञानी व्यक्ति होते हैं, महान जन है, उन वो कैसे रहते हैं, एक रूपता, समान रहते हैं, एक ही समान रहते हैं। उदय सविता, सविता मतलब सूर्य, उदय, उदय, उदित होते समय जब सूर्य उगता है तब भी रक्तौ, लाल रंग का होता है। और क्या कह रहे हैं? अस्त में, अस्त में अर्थात अस्तता के समय जब वो अस्त होता है, जब ढलता है सूरज, तब भी कैसा होता है? तथा एव, वैसे ही रक्ता मतलब लाल रंग का होता है। क्या कह रहे हैं? जो महान लोग हैं, महान जन हैं, वो संपत्ति और विपत्ति में एक समान रहते हैं। जिस प्रकार सूर्य उदित होने पर भी लाल रंग का होता है और अस्त होने पर भी उसी प्रकार लाल रंग का होता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा अंतिम और दसवां श्लोक। विचित्रे खलु संसारे नास्ति किंचिद निरर्थकम, अश्वः चेत धावने वीरः भारस्य वहने खरः। क्या कह रहे हैं? विचित्र संसारे, इस विचित्र संसार में खलु निश्चित रूप से ना अस्ति नहीं है, किंचित कुछ भी निरर्थकम, कुछ भी निरर्थक नहीं है। अश्वः च एत धावने, अश्व, अश्व जो है वो दौड़ने में वीरः वीर है, तो भारत से भार को वहन करने में खरह, खर मतलब गधा, वीर है। क्या कह रहे हैं? इस विचित्र संसार में कुछ भी निरर्थक नहीं है। अगर अश्व दौड़ने में वीर है तो भार को वहन करने में अर्थात भार को ढोने में गधा वीर है। ठीक है, सिंपल सा था, कोई समस्या नहीं। अब अभ्यास कार्य देखते हैं। चलो तो फिर अभ्यास कार्य देखते हैं। चलिए तो फिर अपना अभ्यास कार्य प्रारंभ करते हैं। और अभ्यास कार्य में आता है सबसे पहले हमारा प्रश्न नंबर एक, और उसमें क्या है? एक पदेन उत्तरम लिखते हैं। एक पद में आपको उत्तर लिखने हैं, मतलब one word question and answer. ठीक है, चलो सबसे पहले क्या है? मनुष्य नाम महान रिपु क, मनुष्यों क्या महान शत्रु कौन है? उत्तर क्या हो जाएगा? आलस्य, आलस्य है। नेक्स्ट आता है प्रश्न नंबर ख, और ख में क्या है? गुणी किम वेत्ति, जो गुण, गुणवान व्यक्ति हैं वो क्या जानते हैं, किन को जानते हैं? गुणी गुणम वेत्ति, तो उत्तर हो जाएगा आपका गुणम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ग, केशाम संपत्तौ च विपतौ च महताम एक रूपता। ये महताम नहीं है, यहाँ पे उत्तर ही लिख दिया है इन्होंने, तो क्या प्रश्न क्या होगा आपकी बुक में? केशाम संपत्तौ च विपतौ च एक रूपता, तो केशाम के स्थान पर आ जाएगा कौन है जो संपत्ति और विपत्ति में एक समान रहता है? उत्तर क्या होगा? महताम। जो ज्ञानी जन है, महान व्यक्ति है, महान पुरुष है, वो क्या होते हैं? संपत्ति और विपत्ति में एक समान रहते हैं। उत्तर क्या होगा? महताम। ठीक है, नेक्स्ट है पशुना अपि कीदृशे ग्रहयते। पशुना, पशु भी कीदृश किस प्रकार ग्रहण कर लेते हैं, किस प्रकार ग्रहण कर लेते हैं? क्या? उदीरितो अर्थः, इसे आप उदीरितः अर्थः मतलब बताए हुए अर्थ को ग्रहण कर लेते हैं। किसको ग्रहण कर लेते हैं? उदीरितः अर्थः। ऐसे लिखिए उदीरितो अर्थ है, या फिर ऐसे लिखिए उदीरितः अर्थ है, दोनों सही है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, जो भी आपको सही लगे उसमें लिख लीजिएगा आप। नेक्स्ट आता है हमारा उदय समय अस्त समय च कह रक्त भवती। उदय, उदित होते समय और अस्त होते समय कौन है जो लाल रंग का होता है? कौन? सविता सूर्य। ठीक है, उत्तर क्या हो जाएगा हमारा? सविता सूर्य। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है हमारा प्रश्न नंबर दो, और वो क्या है? अधोलिखिता नाम प्रश्न नाम उत्तराणि संस्कृत भाषाया लिखित है। नीचे लिखे हुए प्रश्नों का उत्तर आपको संस्कृत भाषा में लिखना है, ठीक है। सबसे पहला है हमारा केन समः बंधु ना अस्ति, किसके समान मित्र या फिर बंधु नहीं है। किसके समान था? उद्यमेन, उद्यमेन समान अर्थात परिश्रम के समान बंधु नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा वसंतस्य गुणम का जानाति, वसंत के गुण को कौन जानता है? कौन जानता है? पिकः, कोयल, ठीक है। पिकः वसंतस्य गुणम जानाति, कोयल वसंत के समय को जानती है। कह के स्थान पर, क वाली फैमिली के स्थान पर आपको पिक लगाना है, उत्तर लगाने हैं अपनी। नेक्स्ट है बुद्ध यह कीदृशः भवन्ति, बुद्धि विद्वान व्यक्ति जो है वो किस प्रकार होते हैं, किस प्रकार के होते हैं, वो किस प्रकार के होते हैं? परेंगित ज्ञान फला बुद्धय भवन्ति, दूसरों के द्वारा इंगित मतलब संकेत किए हुए ज्ञान के फल को भी जानने वाले होते हैं। अगर किसी ने सिर्फ संकेत मात्र दिया है तो हम उससे समझ जाएंगे कि सामने वाला क्या कह रहा है। तो बुद्धिमान व्यक्ति इस प्रकार के होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा, नेक्स्ट है हमारा नराणाम प्रथमः शत्रु का, मनुष्यों का प्रथम शत्रु कौन है? कौन है प्रथम शत्रु? क्रोध, क के स्थान पर क्रोध, नराणाम प्रथमः शत्रु क्रोध। आगे आता है हमारा नेक्स्ट, सुधीय सख्यम केन सह भवति, सुधि जो बुद्धिमान व्यक्ति हैं उनकी जो मित्रता है वो किसके साथ होती है? तो किसके साथ होती है? सुधी भी, विद्वान व्यक्तियों के साथ ही होती है। बुद्धिमानों की जो मित्रता है वो बुद्धिमानों के साथ होती है। सुधीय सख्यम सुधी भी स भवति। नेक्स्ट आता है अस्माभि कीदृश वृक्षम सेवित सेवितव्य, हमारे द्वारा किस प्रकार के वृक्षों का आश्रय लेना चाहिए, उनको सेवन करना चाहिए, अर्थात उनका संरक्षण करना चाहिए। किसके द्वारा, किस प्रकार के वृक्ष सेवित है? फल छाया समन्वित है, जो फल और छाया दोनों देते हैं, इस प्रकार के जो महान वृक्ष हैं उनका हम सबको संरक्षण करना चाहिए, वो आश्रय लेने योग्य है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आता है हमारा क्या प्रश्न संख्या, अरे आ, अच्छा प्रश्न संख्या क्या है हमारा तीन, और वो क्या कह रहे हैं कि अधोलिखिते अन्वय द्वय रिक्त स्थान पूर्ति कृत, दो का अन्वय लिखा, दो है जो उनका श्लोक उनका अन्वय लिखा हुआ है, उनमें जो रिक्त स्थान है उनकी आपको पूर्ति करनी है। तो जो हमारा पहला श्लोक है वो इस प्रकार है, और वो क्या कह रहे हैं, यह उत्तर क्या आ जाएगा यहाँ पे, देखिए ये रहा, निमित्त उद्देश्य प्रकुप्यति तस्य उपागमे। देखिए ऊपर आया निमित्त, यहाँ पे आया, यहाँ आएगा उपागमे, ठीक है। और क्या कह रहे हैं, क्या है ये, यह जो बिना किसी कारण के ही क्रोधित होता है, तस्य उसका उपाय होने पर वह प्रसीदति खुश हो जाता है। यस्य जिसका मन अके अकारण द्वेषी होता है, मतलब बिना किसी कारण के ही द्वेषी होता है, जन, यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारा जनः, जन, यहाँ पर क्या आएगा जनः, जन उस व्यक्ति जो मनुष्य है उसको, ताम उस व्यक्ति को किस प्रकार से खुश कर सकते हैं, परितोष यीष्यति, किस प्रकार खुश करेंगे जिसका मन बिना कारण ही द्वेष करने वाला होता है। तो पहले रिक्त स्थान में आएगा निमित्तम, दूसरे में आएगा आपका अपगमे, तीसरे में आएगा जनः। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। जो नेक्स्ट श्लोक है वो क्या कह रहा है हमारा, नेक्स्ट वाला भी हमारा क्या है, एक श्लोक है और उसमें आपके अन्वय है, उसमें रिक्त स्थान भरनी है। हम्म, क्या है, सबसे पहले आएगा विचित्रे। सबसे पहले क्या जाएगा रिक्त स्थान में, विचित्रे। विचित्रे संसार खलु, ये खलु है आपके में सही लिखा होगा, विचित्र, विचित्र संसार में खलु निश्चित रूप से, इस रिक्त स्थान में क्या आएगा, किंचित, कुछ भी निरर्थक नहीं है। अश्वः चेत, जो अश्व है घोड़ा है, यहाँ पे आएगा धावने, दौड़ने में वीर है, तो जो खर है वो भारस्य वहने, भार ढोने में, वहन आपका ऊपर ही है, सिर्फ भारस्य आपको यहाँ लिखना है, भार वहन करने में वीर होता है। ठीक है, पहले में विचित्र, दूसरे में किंचित, तीसरे में धावने और चौथा जो रिक्त स्थान में उसमें आएगा आपका भारस्य। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा प्रश्न नंबर चार, और प्रश्न नंबर चार में क्या कह रहे हैं, अधोलिखिता नाम वाक्य नाम कृते समानार्थकान श्लोकान पाठत्वा चित्वा लिखत। पाठ से चुन करके आपके श्लोकांश जो है उनका समानार्थक लिखना है। क्या कह रहे हैं कि विद्वान स एव भवति यह अनुक्तम अपि तथ्य जानाति। विद्वान, विद्वान ही भवती होते हैं जो अनुक्त बिना कही हुई बात को भी जान लेते हैं। तो ऊपर हम श्लोक में पढ़ के आए हैं ना, क्या लाइन पढ़ के आए हैं, वही यहाँ पे आएगी क्या, अनुक्तम अपि, अनुक्तम अपि उहति पंडित जनो, पंडित जनाः, बिना कही बात को भी पंडित जन है जो वो समझ लेती हैं। नेक्स्ट है आपका मनुष्य है सम स्वभावे जनै सह मित्रता करोति। मनुष्य जो है वो अपने समान स्वभाव वाले व्यक्ति के साथ मित्रता करता है। तो क्या होगा उत्तर, हम पढ़ के आए ऊपर, समानशील व्यसनेषु सख्यम, समान चरित्र और समान आदतें वालों के साथ हमारी मित्रता होती है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है आपका परिश्रम कुर्वाण नर कदापि दुखम न प्राप्तनोति। परिश्रम करने वाला व्यक्ति कभी भी दुख नहीं, नहीं ग्रहण करता है, उसको कभी दुख आते ही नहीं है, क्योंकि वो तो परिश्रम करने में विश्वास रखता है। तो उत्तर क्या होगा, ना अस्ति उद्यम समो बंधु कृत्वा यम न अवसीदति। उद्यम के समान आप हमारा कोई भी बंधु नहीं है जिसे करने से हमें कभी कोई दुख नहीं आती है। ठीक है, नेक्स्ट देखें, ये रहा आपका उत्तर ग का। ठीक है, चलो आप एक बार देख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट लेना है तो आप अब लिख सकते हैं। हम्म, घ जो है उसमें क्या कह रहे हैं, महानतः जना सर्वदेवै संप्रकृत्या भवन्ति। जो महान जन है वो सभी प्रकार की विपत्तियों में, आपत्तियों में समान वाले होते हैं, समान प्रकृति वाले होते हैं सारी सब प्रकार की स्थितियों में। तो हमारा क्या हो जाएगा, संपत्त उच्चय विपत्त उच्चय महताम एक रूपता। संपत्ति और विपत्ति में जो महान लोग हैं वो एक रूपता, एक जैसे रहते हैं, एक समान रहते हैं, संयम धारण करके रहते हैं।
देखते हैं प्रश्न नंबर पांच, और प्रश्न नंबर पांच क्या कह रहा है हमें। प्रश्न नंबर पांच है हमारा यथा निर्देशनम परिवर्तनम विधाय वाक्यान रचयाति रचयत। जिस प्रकार से आपको निर्देशित किया गया है नीचे, उसी प्रकार से आपको परिवर्तन करना है वाक्य में। सबसे पहला उन्हें दिया है गुणी गुणम जानाति, इसको आपको बहुवचन में बनाना है। तो बहुवचन में कैसे बनेगा ये? जो गुणवान व्यक्ति हैं वही गुणों को जानते हैं, इस प्रकार से ये सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है हमारा? नेक्स्ट है हमारा पशु उदीरितम अर्थ ग्रहयति। पशु कहे हुए अर्थ का भी ग्रहण कर लेता है। इसको आपको कर्मवाच्य में बनाना है, और कर्मवाच्य में क्या उत्तर हो जाएगा इसका? पशुना उदीरितः अर्थः ग्रहयते। ठीक है, पशु के द्वारा कहा गया अर्थ ग्रहण कर लिया जाता है। अर्थ तो वही रहेगा, लेकिन बस वो हमारा कर्मवाच्य में परिवर्तित हो गया है। नेक्स्ट है हमारा मृगाः मृगैः सह अनुव्रजंती। ब्रजंती नहीं है, ये व्रजंती है, अनुव्रजंती। एक वचन में आपको बनाया है, बनाना है तो क्या बनेगा? मृगः मृगेण सह अनुव्रजंती। हिरन हिरन के साथ क्या करता है? अनुसरण, अनु उस हिरन हिरन का अनुसरण करता है, हिना हिरन हिरन के साथ घूमता है। ठीक है, नेक्स्ट आता है हमारा कह छायाम निर्वायति। कर्मवाच्य आपका इसका बनाना है और बनेगा केन छाया निर्वायते। ठीक है, छाया को कौन हटा सकता है? छाया तो जैसी है वैसी ही रहने वाली है, एक बार को फल ना भी लगे लेकिन छाया तो रहेगी ही रहेगी। नेक्स्ट है हमारा तेन एव वहनी शरीरम दहते। वहनी नाम शरीरम दहते। कृत्रिवाच्य आपको इसका बनाना है और क्या बनेगा? एष एव अग्नि शरीरः दहति। बेटा आपको कर्मवाच्य और कर्तृवाच्य बनाने के लिए कर्मवाच्य और कर्तृवाच्य आने चाहिए, नहीं आएंगे तो आपको रटने पड़ेंगे, जिस प्रकार आप इस समय रट रहे होंगे। लेकिन अगर आपको आते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप कोशिश कीजिएगा पहले कर्मवाच्य और कर्तृवाच्य जैसे आते हो वैसे सीख लीजिएगा कि भाई इस प्रकार से कर्मवाच्य बनेगा। उनका एक सूत्र चलता है three two one two one two, इस प्रकार से चलते हैं। लेकिन अगर नहीं आते हैं तो फिर आपको जहाँ आते हैं उसको आपको ऐसे याद करना पड़ेगा कि इसके स्थान पर यह आएगा, उसके स्थान पर ये और इसके स्थान पर ये। ठीक है, चलो अब हम अपना प्रश्न नंबर छह देखते हैं। संधि या फिर संधि विच्छेद कुरुत है। संधि, जिनकी संधि हुई हुई है उनका विच्छेद करना है, जिनका विच्छेद हुआ हुआ है उनकी संधि करनी है। चलो सबसे पहला है हमारा न अस्ति उद्यम समः, मिल करके क्या बन जाएगा? नास्ति उद्यम समः। ठीक है, नास्ति उद्यम समः। न ना ने आ और अ था तो ना हो गया है, और यहाँ पे त और उ था उसको मिल करके यहाँ पे संधि योग हुआ है, ये युद्यम सम हो गया है। ठीक है, ये भी संधि समझेंगे आप तो आपको आ जाएगा। नेक्स्ट आता है हमारा, ठीक है, क्या है हमारा नेक्स्ट है हमारा सबसे सिंपल है, ये वाली संधि सबसे सिंपल होती है। क्या है? दीर्घ संधि होनी है, तस्य और अपागमे बना है तो मिलकर के क्या बन गया है? अ अ थे आ की मात्रा हो गई तो बन गया क्या? तस्यापगमे, और मिलकर के क्या बना है? तस्या और अपगमे। नेक्स्ट है हमारा अनुक्तम अपि उहति, मिलकर के क्या बनेगा? अनुक्तम अप्युहति। ठीक है, ऊपर की तरह, जो पहले वाला था उसकी तरह बनाया ये। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है हमारा गावाश्च, गावाह और च, श की जगह हमारा विसर्ग हो गया है, तो गावाह और च गावाश्च। अगर आपको ऐसा दूसरा भी देखने को मिले तो जरूरी नहीं है विसर्गी होगा, लेकिन यहाँ आप याद रखिएगा यहाँ विसर्गी है। नेक्स्ट है आपका ना अस्ति, न और अस्ति, नास्ति। नेक्स्ट है रक्तः च अस्त अस्तमये, तो मिलकर के क्या बन गया है? रक्तश्चस्तमये, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा योजक तत्र, तो यहाँ पे जो स है उसका विसर्ग हो जाएगा, योजकः तत्र, ठीक है। नेक्स्ट आया हमारा, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आता है हमारा क्या है नेक्स्ट। नेक्स्ट है प्रश्न प्रश्न संख्या छह, उसमें आपको क्या करना है, समस्त पदम विग्रहम लिखत है। समस्त पद है ये, उसका आपको विग्रह करने के लिखना है। सबसे पहला क्या है, उद्यम समह। उद्यम समह क्या हो जाएगा, उद्यमेन समह, ठीक है। नेक्स्ट है शरीर स्थित, शरीर में स्थित तो शरीर स्थित। अगर देखिए अलग अलग है ना तो आपको सिर्फ बीच का सब हटा करके नॉर्मल शरीर और स्थित कर देना है, लेकिन अगर मिला हुआ लिखा है तो फिर थोड़ा सा देखने वाली बात है कि अब क्या होगा, ठीक है। तो क्या हुआ, उद्यम समूह का क्या हो जाएगा, उद्यमेन समूह, शरीरे स्थित होगा हमारा, शरीर स्थित, निर्बल निर्गतम बलम यस्मात् स। नेक्स्ट आता है आपका देहस्य विनाशाय, तो क्या होगा आपका, देह विनाशाय। नेक्स्ट है महावृक्ष, तो क्या होगा, महान वृक्ष। नेक्स्ट है समानम शीले व्यसनम तेषाम ये शाम तेषु, तो क्या हो जाएगा, समानशील व्यसनेषु। और अगला है हमारा अयोग्य, न योग्य बन गया हमारा अयोग्य। उत्तर देखें आपके, ये रहे उत्तर, आप स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो आप यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट है आपका अधोलिखतानाम पदानाम विलोम पदानी पाठात चित्वा लिखते हैं। पाठ से चुन करके आपको विलोम शब्द लिखने हैं जो नीचे लिखे हुए हैं उनके, ठीक है। सबसे पहला है हमारा प्रसीदति, प्रसन्न होता है, अवसीदति प्रसन्न नहीं होता है, दुखी रहता है। नेक्स्ट है मूर्ख, क्या हो जाएगा, पंडित, मूर्ख मूर्ख लोग, पंडित विद्वान लोग, बलि बलवान, निर्बल जो निर्बल है, सुलभ आराम से प्राप्त होने वाला, दुर्लभ जो कोई कठिनता से प्राप्त होता है, संपत्ति विना संपत्ति वैभव और विपत्ति आपदाएं, अस्त समय, अस्त समय का क्या हो जाएगा हमारा, अस्त समय उदय। यहाँ पे ये आया नहीं है विपत्ति आपका, ये ंग तक सही है, इसका उत्तर अस्त समय का उत्तर क्या होगा यहाँ पर, उदय समय, ठीक है। और निरर्थकम, निरर्थकम हो जाएगा हमारा किसका, सार्थकम का, सार्थकम निरर्थकम। कोई समस्या नहीं, आशा करते हैं आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा नेक्स्ट भी है आगे। <laughs> नेक्स्ट आता है हमारा प्रश्न संख्या सात का आ, संस्कृतेन वाक्य प्रयोगम कुरुते। संस्कृत में आपको इन वाक्यों का प्रयोग करना है, ठीक है। आओ देखते हैं। वयसः वयस है, आओ यहाँ देख लो, वयस से का हो गया क्या? कोवा। और कोवे से क्या बना? वयसः कृष्णवर्ण भवति। वयस है, कोवा जो होता है वो काले रंग का होता है। नेक्स्ट है हमारा निमित्तम। निमित्त का मतलब होता है कारण। तो क्या उत्तर बनेगा हमारा? त्वम किम निमित्तम दृष्ट्वा अत्र तिष्ठसि। त्वम तुम क्या, क्या निमित्त कारण को देख करके यहाँ बैठे हो। तुम यहाँ, तुम क्या कारण को देख करके यहाँ बैठे हो? सूर्य, सूर्य का लिखेंगे हम क्या? सूर्य है पूर्व दिशायाम उदयति। सूर्य जो है वो पूर्व दिशा से उदित होता है। पिकः कोयल, और क्या होगा? पिकः मधुरम कुंजति। कोयल जो है वो मधुर गान करती है या कूद, कुहू कू करना तो वो कूदजती, अच्छे से कूदती है। नेक्स्ट आया हमारा वहनी मतलब आग। तत्र सुदीप्तः वहनी प्रज्वलिप्ति। वहां पर जो है सुदीप्त वहनी अर्थात तेज अग्नि प्रज्वलित है। ठीक है, कोई समस्या नहीं। इस तरह से ये था हमारा अंतिम प्रश्न, और अंतिम प्रश्न भी हमारा समाप्त हो गया, चैप्टर खत्म हो गया है। अच्छे से आप अपनी तैयारी करते रहिए, कोई भी परेशानी हो तो आपको पता है आपको कहाँ लिखना है, कमेंट सेशन में। ठीक है, फिर मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर के साथ। अगले चैप्टर को हम करेंगे कल, तब तक आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिए और याद कर लीजिए। फिर मिलेंगे।